हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए आलू टमाटर की व्रत वाली सब्ज़ी लेकर के आई हूँ, जिसे कि हम एक ही कढ़ाई में दो प्रकार से बनाने वाले हैं। इसके लिए तीन मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू और तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर लिए मैंने। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, मीडियम पे रखेंगे और इस पर हमें एक कढ़ाई रख लेनी है। दो छोटे चम्मच के बराबर हमें घी गर्म कर लेना है। इसके बाद जब घी गर्म हो जाए, हमें इसमें आधा छोटा चम्मच जितना जो है ज़ीरा डाल देना है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा डाल देना है ग्रेट करके, दो हरी मिर्चें डाल देनी है और इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जैसे ही हरी मिर्चें हल्की सी फ्राई हो जाए, गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे और तब हम इसमें जो टमाटर हमने रेडी करके रखे हुए थे वो यहाँ पे डाल देंगे। टमाटर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और टमाटर के साथ ही हम यहाँ पे नमक डाल रहे हैं, तो स्वाद अनुसार नमक डालें। मैंने लगभग आधा छोटा चम्मच जितना टमाटर सॉरी नमक डाल दिया है टमाटर में। दो मिनट मिक्स कर लिया है। इसके बाद टमाटर ने और पानी छोड़ दिया है, तो लो मीडियम फ्लेम रखते हुए हमें और अच्छी तरीके से इसे जो है पका लेना है। जब टमाटर इस तरीके से कम्प्लीटली मैश हो जाए, इस स्टेज तक हमें टमाटर को कुक कर लेना है, जिससे कि सब्ज़ी का फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जिसमें कि एक छोटा चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर है, भुना जीरा पाउडर है एक छोटा चम्मच, एक पिंच जितनी काली मिर्च का पाउडर, इससे फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। और नमक हम ऑलरेडी डाल चुके हैं और कुछ हमें इसमें नहीं डालना है। दो तीन मिनट इसे पकाएंगे। मसाला हमारा जैसे ही कुक हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे बॉईल किए हुए आलू, जो कि हमने हाथों से मैश करके रखे हुए थे। इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते हुए मैश करते जाएंगे और दो से तीन मिनट तक जो है इसे पका लेंगे हम। और दो से तीन मिनट बाद यहाँ पे हमारी सूखी वाली सब्ज़ी जो है वो बन करके रेडी हो जाएगी। तो बस सब्ज़ी के दो पार्ट कर लेंगे, जितनी हमें सूखी निकालनी है उस वाले एरिया में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के मिक्स कर लेना है और उसे निकाल लेना है। बाकी की सब्ज़ी जो है वो ग्रेवी वाली बनने वाली है, तो उसे हम कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे ये मैंने निकाल ली हमारी सूखी वाली सब्ज़ी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। अब जो बाकी की सब्ज़ी बची हुई है इसमें हमें पानी डालना है। तो ढाई सौ एम एल मतलब कि एक कप के बराबर पानी जो है मैंने यहाँ पे डाल दिया है। इसे मिक्स कर लेंगे। ज़रूरत लगे तो आप ऊपर से थोड़ा सा नमक और डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। गैस का फ्लेम मीडियम रख के इसे मैंने पाँच से छः मिनट तक जो है यहाँ पे पका लिया है। बस सब्ज़ी हमारी ये वाली भी बन करके रेडी हो गई है व्रत वाली। इसे सिंगाड़े के पराठे पूड़ियों के साथ या व्रत वाली किसी भी पराठे पूरी के साथ सर्व कीजिए और एंजॉय कीजिए। गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे और बस दोनों सब्जियों को सर्व कर लीजिए। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलते हैं Cook with Manu पर एक नई सिंपल और हेल्दी रेसिपी के साथ। Thank you for watching this video.